अहिल्या के एक फैसले ने बोलती बंद कर दी गुनुजी और धनाजी सरकार की नमस्कार दोस्तों स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने चैनल हंगरी स्पिरेट्स में हंगरी स्पिरेट्स देख रहे सारे दर्शकों का मैं अन्जु शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ तो ये बात अहिल्या को कैसे बरदाश्ट हो दोस्तों कि उसी की प्रजा से उसके घर चीन ले जाएं क्यों क्योंके उनकी जो प्रशासन है उनका जो मालवा की गद्धी पे जो लोग बैठे हैं जो सैना पती हैं जो सैना है उनके गाउं वालों की रक्षा नहीं कर सकती है इसलिए गाउं वालों को वहां से खदेड के, उनके घर से कदेड के कहीं और बिठा दिया जाए ये केस वैसे भी समझने वाला है जो आया है सामने और जब अहिल्या के सामने आया है तो ये केस और भी जादा महत्वपूरण हो जाता है क्योंकि हिल्या तो ऐसा कभी कर भी नहीं सकती है इसके लिए वो जी जान लगा देगी इस बात को बनाने के लिए कि गाउं वनों को उनका घर उनके गाउं वापिस मिल जाए चलिए इसमें चर्चा करते हैं सीरियल में कि आपको कैसे देखना है चीजों को आपको प्रॉब्लम को प्रॉब्लम की तरह देखना है उसका एक असान सा तरीका देख के यहां से चीज यहां टा दो तो साफ हो गया problem solve होगे, या फिर problem का dutb解ե्क के मकाबला करना है आगे जिन्दगी में वो problem आपके सामने नयाए, तो ये बार मैंने अहिले कि इस decision से देखी है कि कैसे उसने इस problem को लेके इन्होंने अपना decision सुनाया, जिस problem को द्हना जी सरकार ने इस तरह से solve किया था कि जो घर वहां है उन घर के लोगों को वहां से खदेड के दूसरी जगह पे बिठा दिया कि प्रजा की हमने सुरक्षा कर लिया है कि प्रजा की जान नहीं जा रही है जान है तो जहान है जो भी वो डायलोग नहीं रही है तो वह उन्होंने करके अपनी तरफ से फैसला कर लिया मगर दोस्तों अहिल्या का यह नहीं है अहिल्या का यह है कि अगर कोई समस्या है सामने उसका मुकाबला करो उसको solve करो हमेशा के लिए ताकि आगे से वो आपके सामने ना आए, वही उसने किया, उसने उन सब बातों का कोई जवाब नहीं दिया, जो दर्बार में धना जी सरकार उनके खिलाफ कर रहे थे, क्या पिस्त्री हो, आपने तो चूला चोका देखा है, आपको तो पता नहीं है कि भुगोल क्या है, क्या है, जोग्रफी, मालवा कि आपको तो कुछ पता नहीं है, तो इसलिए आपको जो मैं कह रहा हूँ, उसको मानिये, मगर दोस्तों उसने रियक्ट नहीं किया, उसने कुछ नहीं बोला, सिर्फ सुना, और जो उनको कहना था, फैसला सुनाना था, उन्होंने दर्बार में सु यह उनको बरदाश नहीं था, और उनका बेटा उनी के कदमों पर चल रहा है, उनको भी गुलू जी को भी पूरा मौका मिल गया कि बाकी मंत्रियों को बढ़ताते हैं, और उनको बोलते हैं कि यह तो गलत फैसला है, ऐसा तो वही नहीं सकता है, मलहार राओ ने इनको गद् अंदर जाते हैं, उनको वहाँ पे जब अहिल्या से बाचीत होती है, जिस तरह से वो जोग्रफ इनको बताती है, इनको तभी समझाना चाहिए था कि अहिल्या जो भी फैसला करती है, उसके पेचे पूरी तैयारी के साथ वो फैसलात देती है, तो जब ये चीजे उन्होंन को खदेर देगी वहां से, उनकी प्लानिंग ये चल रही है अहिल्या के, मगर यहां पे दनाजी सरकार और गुर्णुची की प्लानिंग ये चल रही है कि बस हो गया, हमने कर दिया, सरकारी काम की तरह कर दिया, कि हमने यहां से चीज उठा के वहां पर अर्दी सुरक्षा ह तो यह चीज जो अब अहिल्या ने की है वह वाकिक काबिले तारीफ है अगर मैं इस बात की एक और एक्जैम्पल दूँ आपको तो जिस तरह से अहिल्या ने बच्पन में ऐसी कुछ बुगोलिक चीज को दर्बार में सॉल्व किया था वैसे उन्होंने अब रानी बनके भी स सुरकार को जो वो सुनके गद-गद होगे थे उन्होंने का तक कर सकते हैं तो यह चीज यह चाहिए ना उनको याद नहीं आए इसलिए उनकी यह जो बोलती बंद होना बहुत जरूरी था और उनको अब ये भी समझ में आ गया होगा कि आगे भी ये जो रानी है, जो अहल्या रानी है फैसले देगी और दंके की चोट पे देगी और आपको सुनने पड़ेंगे क्योंकि उसके पिछे उनकी वजा होगी क्या कहते हो आप, फर्मेंट कीजिए, देखते हैं ही चैनल हंगरी स्पिर्स, थैंक यू सो मच